योग जी आजकल चुनाफ का केंपेंड हो रहा है आप राम मंदिर की बात करते हैं लेकिन अखलेश जी सी के चाचा है प्रोफेसर साब राम गुपाल यादव वो कहते हैं भारत में मंदिर की क्या जरूरत है देखे जरुरती सिले बन भी गया मेरा एमाना है भारत के इत्यास की सबसे महत्वपूर्ण और अभोत्पूर्व हर भारत वासी को अभिभूत और आनंदित करने वाली घटना है अयोध्या में सिर्वाम जनम भुई पर मर्यादा प्रसुत्म प्रवसीर राम का भव्य मंदिर का निर्मार्थ आप देख रहे होंगे अयोध्या के अंदर लाखों की संख्या में सरधालों प्रतिजिन आ रहे हैं आज भी आ रहे हैं इतनी भीषण गर्मी है तब भी लोग आ रहे हैं अयोध्या की आज की अयोध्या को और आजसे दस वर से पहले के अयुद्या को देख कर के कोई आता है तो अब पैचान नहीं पाता है कि सचमुच ये वही अयुद्या है मैं देख रहा था पुरे देश के अंदर जो अंदर से जो भी स्रधलों वहाए थे कोई जमीन चूम रहा है कोई पिलर को चूम रहा है उनके आँखों में आउसो थे तो मैंने कुछ लोगों से पोछा मैंने कि आखिर आप इतने भाव क्यों हो जा रहे हैं और रहने का साब जिस कारे को देखने के लिए हमारी कई पीडियां तरस गई पांसो वरसों के इस लंबे इंतजार को मोधी जी ने समाप्त करवा दिया अयोध्या में जो कारे अयोध्या के लिए और दुनिया के लिए असंभव हो था उसको मोधी जी ने संभव बना दिया और ये हमारे लिए नहीं बलकि इस लोग के साथ साथ परलोग को भी जवाब देने का एक उसर हमारे पास हो चुका है कि हाँ हमने अयोध्या में राम मंदिर के निर्मान को भी देखा राम मंदिर के निर्मान को भी देखा और राम लला को पांसो वर्सों के बाद होली और जन्मत्सों मनाने का उसर भी अपनी जनम भूमी पर प्राप्त हुआ है यहाँ मोदी जी के कारण संभव हुपाया है समय में अयोध्या में राम जनम भूमी पर आतंगी हमला हुआ था कासी में संकट मोचन मंदिर पर हमला हुआ था जिनके समय में लखनों अयोध्या और वारानसी की कचहरियों पर हमले हुए थे और अखले स्यादो जो मुख्य मंत्री बने। उन्होंने सबसे पहला काम क्या किया था। इन आतंक बादियों पर दाइर मुकदमों को वापस लेने का कुछित प्रियास किया था। तो हम धन्यबाद कोम कालपनिक मानते हैं इत्यास साक्सी है जिसने भी राम का विरोध किया उसकी दुरगती जरूर हुई है इनकी दुरगती क्या है अपनी दुरगती के लिए जाके प्रभु जाके प्रभु दारुन दुख दीना ताके मति पहले हर लिना तो यह इस्तिती इनके साथ भी है प क्योंकि उन्होंने देश को दुखित किया है भारत की आस्ता के साथ खिलवार करके भारत के आस्तावान नागरिकों के आस्ता के साथ खिलवार किया है इसलिए अब उनके लिए सेश जीवन दुखी होने का समय है क्योंकि जैसा कर्म करोगे वैसे फल भी भुखतोगे अब उस प्रहुल गांदी तो बार-बार अपनी हर पबीतर में यह कहते हैं कि ये जो प्रान प्रशिष्ठा का कारिक्रम है इसमें उन्होंने अमिताब बच्चन को देखा एशरया राय को नाचते हुए देखा लेकिन किसी गरीब को किसी मज़ूर को नहीं देखा इनको सरमानी चीहे इस परकार की भासा का उप्योग करने में कि कोई गरीब नहीं था इस सरमिक कौन थे जो मंदिर का निर्मान कर रहे हैं उनका महमा मंडन प्रधान मंत्री अपने हातों से कर रहे हैं वे कुर्शी में बैठे थे प्रधान मंत्री जी उनके पास जा जा करके वर्षा करके उनका सम्मान कर रहे थे प्रियाग राज में सफाई कर्मियों के पैर प्रधानमंत्री जी ने अपने हातों से धुए ये पहली बार हुआ है आखिर कॉंग्रेस में राहूल गांधी के पर नाना प्रधानमंत्री थे उनकी दादी प्रधानमंत्री थे उनके रूप में कारे कर रही थी आखिर इस दोरान कभी इनको किसी गरीब के घर में जाने की बाद तो तूर किसी गरीब से समंदित कोई योजना उन्हों ने बनाई हो जिसने उनके जीवन में ब्यापक परिवर्तन किया हो नहीं किया राहूल एंड कमपनी यह लोग मंदिर क्या ज बैटना है ऐसे लगता था जैसे कोई नमाज पढ़ने के लिए गया हो तो पुजारी ने समझा यह मंदिर है मस्जित नहीं है पालती मार करके बैठिये पूजा करना है तो पालती मार करके बैठा जाता है कोई जो है नमाज पढ़ने का वो नहीं मुद्रा नहीं यहां बना क्यास्ता को क्या जान पाएंगे और आज से ऐसा थोड़े पहली बार हो रहे हैं कि राष्टपती दुरापदी मुर्मू को प्राण पत्षिष्ठा के कारेक्टर में इसलिए नहीं आमंत्रित किया क्योंकि वो एक आदिवासी है पहली बार देश के अंदर एक आदिवासी महि प्राणमंत्री मोदी जी के इनिसेटिव लेने के कारण कि समाज के अंतिम पैदान पर बैठे वे अंतो दैसे अम्रितो दै की यह द्यात्रा है आन्टियम पाइदान पर बैठेवे बेकते को भी सत्ता के शिंगासन पर, बैठने के सिथी T मंने करी बनने की सोची नहीं थी कभी नहीं हम लोग के मन में थाई कि आज मुखे मंतरी जी को भी आधनी उपराष्टपती जी को भी पूर राष्टपती आधनी रामनात कोबिंद जी को भी जिस सुची में हर तपके के लोग थे तो हमिताब अच्चन भी उसमें थे और मुझे लगता है कि हमें उनकी कला पर सम्मान का भाव रखना चाहिए नहीं तो नहीं थी ले लेती तो अच्छी बात होती है वही आखिरो भारत की नागरिक है उनको आने का अधिकार है और क्या अमिताब अच्चन की कला और कला जगत में उनके योगदान को बिस्मृत कर लेंगे और अगर बिस्मृत कर रहे हैं तो क्यों कॉंग्रेस ने उन्हें चुनाव लड़ाय था परियागराश से